अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। पिछले मॉड्यूल में हमने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के प्रोटेक्शन की बात की कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए एक इंसेंटिव है इनोवेटिव रहने के लिए, नए आइडियाज़ को एक्सप्लोर करने के लिए, एक्सपेरिमेंट करने के लिए, माशरे के उन प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए जिन्हें गवर्नमेंट्स या मार्केट्स हल करने में नाकाम हैं या रिलक्टेंट हैं। Patent जो है वो एक्सक्लूसिव राइट्स ग्रांट करता है किसी इन्वेंशन के लिए उसके इन्वेंटर को, कि वो अपनी इन्वेंशन जो है उसके सारे राइट्स रखता है कि वो उसे किस तरह से यूज़ करता है, खुद यूज़ करता है या किसी दूसरे के साथ शेयर करता है, उसको सेल कर देता है या उसको किसी ख़ास फॉर्म में महफूज कर लेता है या उसको एक लिमिटेड हद में दूसरों को इस्तेमाल करने की इजाज़त देता है। पूरी दुनिया में तकरीबन 20 साल का अरसा जो है वो Patent का पीरियड होता है कि जब कोई नई इन्वेंशन हो तो 20 साल तक जो इन्वेंटर है उसको हक हासिल है कि चूँकि उसने मेहनत की थी उस ईजाद को करने के लिए, सोच विचार, एक्सपेरिमेंट्स, ट्रायल एंड एरर सब कुछ किया था, तो उसको हक हासिल है कि वो 20 साल का अरसा जो है उसकी मर्ज़ी से उस इन्वेंशन को इस्तेमाल किया जाए, वो ख़ुद करे या वो दूसरे लोगों को इस्तेमाल करने दे या इस्तेमाल करने से रोक दे। Patent जो है वो 20 साल के बाद एक्सपायर हो जाता है। अब इसके पीछे फ़िलॉसफी क्या है? ये बेसिकली जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है उसको इम्प्रूव करने के लिए, इन्वेंशन और चीज़ों की जो परफॉर्मेंस है उसको बेहतर बनाने के लिए एक इंसेंटिव है। आपने एक इंडस्ट्रियल इनोवेशन या एक इन्वेंशन की, कोई टूल, कोई नया इक्विपमेंट, कोई नया केमिकल, कोई नई चीज़ बनाई, तो 20 साल तक आप उसके ज़रिए से पैसे कमा सकते हैं, प्रॉफिट हासिल कर सकते हैं, या उसको लोगों की सर्विस में यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, और दूसरे लोग एक्सक्लूडेड होंगे आपके कंपेटिटर्स कि वो आपकी मर्ज़ी के बगैर, आपकी इजाज़त के बगैर 20 साल तक उस प्रोडक्ट को, उस टूल को, उस इक्विपमेंट को यूज़ नहीं कर सकते। ये एक रिवॉर्ड है आपकी मेहनत का एज एन इन्वेंटर। 20 साल के बाद वो प्रोडक्ट जो है वो पब्लिक डोमेन में आ जाती है, हर कोई उसको यूज़ कर सकता है, उसको अडेप्ट कर सकता है, मतलब एक कंपटीशन शुरू हो जाता है उस इक्विपमेंट, उस गुड या जो भी प्रोडक्शन उसके ज़रिए से जो सर्विस प्रोड्यूस की जा रही है उस इन्वेंशन के ज़रिए से, उसके हवाले से। अब इन्वेंटर अकेला जो है वो नहीं रहा, उसके मुकाबले में बहुत सारे लोग हैं और मे बी जो बड़े बिजनेसेस हैं या थोड़े से जो लोग इनोवेटिव हैं वो अब उससे इन्वेंटर की निस्बत बेहतर मुनाफा कमा सकें। दुनिया में मुख्तलिफ़ ममालिक में Patent के मुख्तलिफ़ लॉज हैं जिसके मुताबिक कौन सी इन्वेंशंस जो हैं वो पेटेंटेबल हैं और कौन सी इन्वेंशंस पेटेंटेबल नहीं हैं या एक्सेप्शंस हैं, वो उन लॉज के ज़रिए से तय तय होता है। पाकिस्तान का जो Patent का ऑर्डिनेंस 2000 है उसमें डिटेल्स दी हुई हैं कि कौन सी इन्वेंशंस जो हैं वो पेटेंटेबल हैं। अमूमन उसके अंदर ऐसी चीज़ें, ऐसी इन्वेंशन शामिल हैं जिनमें कोई प्रोसेस या कोई प्रोसीजर हो कि कई नए तरीके से कोई चीज़ इंडस्ट्रियल वर्ल्ड में बनाई गई या कोई नया प्रोसेस अडॉप्ट किया गया, वो कोई नोवल आइडिया हो, वो प्रोडक्शन का हो या डिलीवरी ऑफ सर्विसेज का हो, उसमें कोई ऐसा आइडिया होना चाहिए जो कि इंडस्ट्रियली एप्लीकेबल हो। लोगों के पास बहुत सारे आइडियाज़ होते हैं जो ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ हिस्सों में काम आ सकते हैं, लेकिन Patent का जो लॉ है वो सिर्फ इन्वेंशंस और इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के हवाले से होता है कि वो आइडियाज़, वो इन्वेंशंस जिनकी इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन हो, यानी टेक्नोलॉजी और उसकी प्रोडक्शन जो है इंडस्ट्री की, उसको बढ़ाने के लिए वो काम आ सके। ऐसे किसी भी इन्वेंशन को, ऐसे किसी भी आइडिया को Patent कराया जा सकता है पाकिस्तान में 2000 के Patent ऑर्डिनेंस के तहत। वहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस भी हैं उस लॉ में कि कौन सी चीज़ें जो हैं जिन्हें Patent नहीं कराया जा सकता, जिनका इन्वेंटर जो है उसको कोई एक्सक्लूसिव राइट हासिल नहीं है। मसलन डिस्कवरीज़, यानी वो चीज़ें, वो रियलिटीज़ जो ऑलरेडी दुनिया में मौजूद थी, जस्ट वो अब डिस्कवर हुई हैं। उसमें नेचुरल लॉज हो सकते हैं, जैसे न्यूटन का लॉ ऑफ अट्रैक्शन था। इसी तरह उसमें कोई मैथमेटिकल इक्वेशन हो सकती है जो कि नेचर में एग्जिस्ट करती हैं, हमारी एनवायरनमेंट में, हमारे एटमॉस्फेयर में मौजूद हैं। जस्ट समझने की बात है कि कौन उसको समझता और उसकी एप्लीकेशन एवरीडे जो है उसको फाइंड आउट करता है। तो डिस्कवरीज, नेचुरल लॉज, मैथमेटिकल जो मेथड्स हैं, ये Patent में नहीं आते। ये क्यों Patent में नहीं आते? इसलिए कि नेचुरल लॉज और डिस्कवरीज जो चीज़ें ऑलरेडी मौजूद हैं वो बाज़ औक़ात बाय चांस भी सामने आ जाती हैं या उनके लिए इंसान की फैकल्टीज़ उस हद तक इन्वॉल्व नहीं होती जितनी इन्वेंशन में इन्वॉल्व होती हैं। ना उसकी ज़हनी इस्तिताअत और ना उसकी जो लेबर है, फ़िज़िकल लेबर, वो उस तरह से इन्वॉल्व होती है। तो ऐसी चीज़ें जो हैं उनको Patent नहीं किया जा सकता। इसी तरह जो क्रिएटिव वर्क्स ऑफ आर्ट होते हैं उन्हें Patent नहीं किया जा सकता पाकिस्तान में, अगरचे उसके लिए मुख्तलिफ़ लॉ अवेलेबल हैं। जैसे हमने रिटन पीसेस के हवाले से कॉपीराइट की बात की थी पिछले मॉड्यूल में, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन के हवाले से। तो पाकिस्तान में जो Social Entrepreneurship है वो उन्हीं लॉज को फॉलो करता है Patent के लिए जिनको बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स करते हैं, और ये 2000 का ऑर्डिनेंस है। Patent जो है वो पाकिस्तान की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन करती है। इस्लामाबाद में उसका हेड ऑफिस है, उसका एक सेक्शन जो है वो पेटेंट्स का काम करता है। इन्वेंटर्स अपनी इन्वेंशन जो है वो इस एजेंसी को भेज देते हैं, एजेंसी उसको एग्जामिन करती है क्या वाकई ये कोई नई चीज़ है, नया प्रोसेस है, इससे पहले ये नहीं हुआ, अगर ये है तो क्या ये जिस शख्स या जिस इदारे ने अप्लाई किया है उसी का काम है, किसी और का इस पर कोई क्लेम तो नहीं है। अगर ये सारी शराइत पूरी होती हैं तो उसको 20 साल के लिए Patent मिल जाता है। Patent का इतलाक़ जो है पाकिस्तान में और बाकी दुनिया में भी उस वक्त होता है जब Patent ग्रांट हो जाता है या रजिस्ट्रेशन हो जाती है। उससे पहले अगर कोई उस इन्वेंशन को यूज़ कर ले तो हम नहीं कह सकते कि इन्वेंटर का जो है वो राइट इन्फ्रिंज हुआ है, वो उस पर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकता। Thank you.